नमस्कार दोस्तों, मैं अनिल चोपड़ा स्वागत करता हूं आप सबका इस वीडियो में। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे Dragon fruit के लिए प्रोडक्शन निकालने के लिए बेजल डोज हमें क्या डालना है। अभी मौसम चल रहा है सर्दी का और कन्वर्ट हो रहा है गर्मी की तरफ। Dragon fruit का प्लांट है वो डॉर्मेंसी से बाहर निकल के हल्का सा ग्रोथ स्टार्ट कर देता है। तो इसी टाइम हमें बेजल डोज क्या डालना चाहिए, इस रिलेटेड बहुत दोस्तों ने मुझे कमेंट करके सवाल पूछा था और WhatsApp के ऊपर बहुत किसानों ने मैंने इसका शेड्यूल भी भेजा है, लेकिन बहुत का रिप्लाई ये भी आया कि अनिल भाई इसके ऊपर एक आप पूरा वीडियो बना के WhatsApp कर दीजिए। तो लेकिन दोस्तों मैं ये वीडियो बना रहा हूँ तो ये मेरे अनुभव के हिसाब से, मेरे फार्म के हिसाब से मैं बना रहा हूँ और मेरे मिट्टी पानी के हिसाब से बन रहा है। तो आपके मिट्टी पानी और आपके उधर का क्लाइमेट थोड़ा आप देख के इसमें थोड़ा परिवर्तन करके आप आपका शेड्यूल बना के आप बेजल डोज में डाल सकते हो, तो उसमें आपको बेस्ट रिजल्ट मिलेगा। क्योंकि अभी हमें प्लांट में से नई शूट निकालना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अभी जो नई शूट निकलेगी वो शूट गर्मी के टाइम पे मैच्योर होगी और इसके बाद बारिश के टाइम पे इसमें से हमें फ्रूट मिलेगा। तो ये वीडियो दोस्तों स्टार्टिंग से एंड तक ज़रूर देखें अगर आप बेस्ट इसमें रिजल्ट लेना चाहते हो। तो दोस्तों इस वीडियो को मैं दो विधि में आपको बताऊंगा। एक रेडीमेड मार्केट से आप परचेस करके fertilizer को डाल के इस बेजल डोज को तैयार कर सकते हो, और दूसरा है कि अलग-अलग कंटेंट को आप इकट्ठा करके उसका मिक्सचर बना के आप इसके साथ बेजल डोज में डाल सकते हो। तो दोस्तों वीडियो की शुरुआत से पहले अभी तक आप हमारे साथ जुड़े नहीं है तो हमारे साथ जुड़ने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करिए और बगल वाली घंटी को ज़रूर दबाइए ताकि हमारा हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। और दोस्तों Dragon fruit के रिलेटेड और ज़्यादा जानकारी चाहिए तो स्क्रीन के ऊपर दिए गए नंबर पे आप WhatsApp करिए Dragon fruit लिख के, तो आपको पूरा Dragon fruit का डिटेल्स मिल जाएगा। दोस्तों इस बेजल डोज के बारे में मैं आपको दो तरीके से बात करूंगा। जो पहला है कि आपको रेडीमेड खाद मिल जाएगा बाज़ार से, तो वो आप मंगवा के डायरेक्ट आप अप्लाई कर सकते हो। और दूसरा है जो अलग-अलग अलग-अलग कंटेंट है उसको आप मिक्स करके आप बेजल डोज में डाल के यूज़ कर सकते हो। तो दोस्तों मैं पहला तरीका आपको बता रहा हूँ जो मार्केट में अवेलेबल है, राइजिंग लीफ पैलेट fertilizer. वो एक पैलेट के रूप में आता है और बहुत शानदार क्वालिटी का वो खाद है। वो आप Dragon fruit है, मैंगो है, गुआवा है, कोई भी हॉर्टिकल्चर क्रॉप है, कोई भी वेजिटेबल क्रॉप है, कोई भी फ्लोरिकल्चर क्रॉप है, सभी क्रॉप में इस fertilizer का उपयोग कर सकते हैं हम, जिसका मैं उपयोग कर रहा हूँ। और ये आपको रेडीमेड इसलिए बता रहा हूँ कि बहुत दोस्तों ने मुझे ये बताया कि हमें ऐसा कोई रेडीमेड fertilizer मिलता है तो वो बताइए, तो हमें ये सारी चीज़ें न करनी पड़े।
और एक ही खाद से हम पूरा अपना बेजल डोज डाल सके। तो दोस्तों, राइजिंग लीफ पैलेट fertilizer जो 100% ऑर्गेनिक है, उसके अंदर कोई केमिकल नहीं रहता है और वो एक अलग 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 बहुत सारे कंटेंट मिला के इसको तैयार किया हुआ है, जिसके अंदर कावडंग भी है, इसके साथ कोकोपीट मिक्स किया हुआ है, चिकन मैन्योर मिक्स किया हुआ है, वर्मी कंपोस्ट है, ह्यूमिक एसिड है, नेचुरल एमिनो एसिड है, ये एलोवेरा भी इसके अंदर मिक्स किया हुआ है, नीम केक भी डाला हुआ है, कास्टर केक भी डाला हुआ है, रॉक फॉस्फेट भी इसके अंदर डाला हुआ है। ऐसे बहुत सारे कंटेंट इसके अंदर डाले हुए, जिसकी डिटेल्स में आपको जानकारी चाहिए तो मैं स्क्रीन के ऊपर कंपनी का नंबर दे देता हूं और आपको इस fertilizer को मंगवाना है तो भी आप ये नंबर के ऊपर कॉल करके डायरेक्ट कंपनी का कांटेक्ट करके आप मंगवा सकते हो। डायरेक्ट कंपनी का नंबर मैं इसलिए दे रहा हूँ कि आप डायरेक्ट कंपनी से मंगवाओगे तो आपको कुछ बेनिफिट्स मिल जाए, इसलिए मैं डायरेक्ट कंपनी का नंबर आपको स्क्रीन के ऊपर दे देता हूँ और कंपनी ऑल ओवर इंडिया में डायरेक्ट आपको सप्लाई कर सकती है। दोस्तों, राइजिंग लीफ पैलेट fertilizer को आप उपयोग करना चाहते हो तो उसका मैं प्रमाण आपको बता देता हूँ कि जब छोटा प्लांट है तो पर पोल के हिसाब से एक से दो केजी आप इसके अंदर रिंग बना के डाल सकते हो। और जैसे प्लांट बड़ा हो गया और आ, उसके ऊपर आपको फ्रूटिंग लेना है तो फ्रूटिंग के लिए दो से तीन साल का जैसा आपका प्लांट है वहाँ पर दो से तीन केजी आप उसके अंदर पर पोल के हिसाब से डाल सकते हो बेजल डोज के अंदर। और चार से पाँच साल से बड़ा आपका प्लांट हो गया है तो उसके अंदर थोड़ी मात्रा आपको बढ़ानी पड़ेगी। पर पोल के हिसाब से चार केजी से पाँच केजी, मतलब पर प्लांट के ऊपर वन केजी के आसपास आप पैलेट fertilizer को डाल दीजिए, क्योंकि इसके अंदर सारे न्यूट्रिशन मिलते हैं और अलग-अलग कंटेंट भी मिलाया हुआ है, तो हमें अलग बाज़ार से लेके दूसरा कोई मिक्स करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। दोस्तों, ये पैलेट fertilizer आपको अप्लाई करना है तो कैसे करना है कि हमने जहाँ पर प्लांट लगाया है उसका जो रूट जोन है वो रूट जोन के आधे फीट दूर वहाँ से पूरा एक नीक बना के, इतना चार इंच का नीक बना के वहाँ पर हमें इस पैलेट fertilizer को डाल देना है और चार इंच मिट्टी के नीचे डालना है, उसको ऊपर नहीं छोड़ना है। चार इंच मिट्टी के नीचे डाल के उसके ऊपर हमें मिट्टी डाल देनी है और इसके साथ साथ ऊपर से एक बार फुल पानी छोड़ देना है।
दोस्तों, इस पैलेट फर्टिलाइज़र के साथ अगर आप केमिकल खाद डालना चाहते हो तो वो भी मैं आपको बता देता हूँ कि एमोनियम सल्फेट आपको पर पोल के हिसाब से 200 ग्राम इसके अंदर आप डाल सकते हो, या फिर ड्रिप है तो ड्रिप में आप अप्लाई करके शेड्यूल को मेंटेन कर सकते हो, जिसमें सल्फर और नाइट्रोजन रहता है तो उसको हमें प्लस करना है इस टाइम पे, क्योंकि सल्फर रहेगा तो उसमें फंगस का अटैक कम हो जाएगा और नाइट्रोजन रहेगा तो प्लांट को ग्रोथ करने में हेल्प करेगा। और दूसरा डीएपी 200 ग्राम अथवा इसके अवेजी में 12 32 16 एनपीके 200 ग्राम, ये दो में से कोई भी आप इसके अंदर ऐड करिए, चलेगा। दोस्तों इसके साथ साथ आप जीवामृत बना रहे हो तो बेस्ट है जीवामृत डालिए, अथवा एडवांस जीवामृत बना रहे हो तो एडवांस जीवामृत डालिए। एडवांस जीवामृत क्या है इसके बारे में आपको पता नहीं है तो मैं इस वीडियो में आपको लिंक दे देता हूँ, नीचे डिस्क्रिप्शन में भी मिलेगा और ऊपर आई बटन में भी मिलेगा, वहाँ जाके आप देख लीजिए, वहाँ से आपको डिटेल्स मिल जाएगा। तो ये आपको पर पोल के हिसाब से 500 सौ एम एल डालना है। ये, ये ड्रिंचिंग करके भी आप डाल सकते हो या फिर आप ड्रिप सिस्टम से पानी देते हो तो ड्रिप के अंदर भी अप्लाई करके डाल सकते हो। इसके साथ साथ ट्राइकोडर्मा, स्यूडोमोनास और पैसिलोमाइसिस, ये तीन कल्चर ऐड करना है। इसके साथ चौथा है फंगस वाम। ये चार पर एकड़ के हिसाब से आप जो भी कंपनी का परचेस कर रहे हो वो कंपनी का प्रमाण है, उस हिसाब से आप अप्लाई कर दीजिए। एक बार आपको अप्लाई करना है इस सीज़न में, बाकी दोबारा मैं आगे जो सीज़न बदलेगा उस हिसाब से मैं आपको नया वीडियो में गाइड करूंगा। तो दोस्तों अभी मैं दूसरी विधि बताता हूँ, जो किसान रेडीमेड डालना नहीं चाहते और जो अपने हिसाब से डालना चाहते हैं उसके लिए मैं आपको बात कर रहा हूँ। तो उसमें आपको पहले पूरा एक मिक्सचर बनाना पड़ेगा। मिक्सचर बनाने के लिए मैं स्टेप बाय स्टेप आपको बता रहा हूँ। आप घन जीवामृत का उपयोग करते हो तो घन जीवामृत, घन जीवामृत नहीं है तो आप कोई भी कंपोस्ट खाद ले लीजिए अथवा आप गोबर का खाद ले लीजिए। ये तीन में से कोई भी एक चलेगा, या तीन मिक्स होगा तो भी चलेगा, दो होगा तो भी चलेगा। इसको आप पर पोल के हिसाब से पाँच से सात केजी के आसपास डालिए। इसके साथ साथ दूसरा है पर पोल के हिसाब से 10 ग्राम ह्यूमिक एसिड, जो पाउडर फॉर्म में लेना है, लिक्विड में नहीं लेना है। लिक्विड फॉर्म में आप ह्यूमिक एसिड परचेस करोगे तो उसका जो कॉन्सेंट्रेट है वो एकदम डाउन हो जाता है। तीसरी चीज़ है नीम केक पर पोल के हिसाब से 250 ग्राम और कास्टर केक पर पोल के हिसाब से 250 ग्राम। इसके बाद तम्बाकू का डस्ट पर पोल के हिसाब से 50 ग्राम। ये सारी चीज़ों का एक मिक्सचर बना के आप पर पोल के हिसाब से इनपुट करना है, ये कंपलसरी है। और इसके सामने मैंने उसका रेडीमेड अवेजी दिया था कि आप rising leaf pellet organic fertilizer भी डाल सकते हो अगर आप ये सारी चीज़ों का उपयोग न करना चाहो तो, और करते तो भी बेस्ट है। और रेडीमेड यूज़ करना चाहते हैं तो मैंने कंपनी का कॉन्टैक्ट नंबर दिया है, वहाँ जाके आप पता कर सकते हो और ऑर्डर करना है तो ऑर्डर भी आप कर सकते हो, जिसका नंबर स्क्रीन के ऊपर मिल जाएगा। दोस्तों, अगर आप इसके साथ केमिकल fertilizer भी डालना चाहते हो या उपयोग कर रहे हो तो उसके लिए आप पर पोल के हिसाब से एमोनियम सल्फेट 200 ग्राम ऐड करिए इसी मिक्सर के अंदर। दूसरा है डीएपी 200 ग्राम अथवा एनपीके बारह बत्तीस सोलह दो सौ ग्राम इसके अंदर ऐड कर दीजिए, जो फास्ट आपको मूवमेंट दे देगा। दोस्तों, बेजल डोज आपने ये सारा मिक्सचर बना के डाल दिया या फिर रेडीमेड राइजिंग लीफ fertilizer को आपने डाल दिया, इसके बाद आपको पर पोल के ऊपर ड्रिंचिंग करना है या फिर आपको ड्रिप सिस्टम से पानी देते हो तो ड्रिप के अंदर देना है। उसके लिए मैं आपको बता देता हूँ कि आप ट्राइकोडर्मा, सूडोमोनास और पैसिलोमाइसिस, चौथा है वाम कल्चर, ये चार अलग-अलग कल्चर है, उसको आप इसके अंदर ड्रिंचिंग या ड्रिप से अप्लाई कर दीजिए। उसका प्रमाण में मैं नहीं बता रहा हूँ आपको, जो कंपनी का आप परचेस कर रहे हो उसका प्रमाण आप पर एकड़ के हिसाब से देख के आप उसको अप्लाई कर दीजिए। और इसके साथ-साथ आपको हर 15 दिन के अंदर पर पोल के हिसाब से 500 ml जीवामृत बना के देना है अथवा तो एडवांस जीवामृत बना के देना है। एडवांस जीवामृत क्या है वो आपको समझना है तो उसका वीडियो का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे देता हूँ और ऊपर आई बटन में दे देता हूँ, वहाँ जाके आप उसको एक बार समझ लीजिए। वो भी एक बेस्ट क्वालिटी का बायो लिक्विड fertilizer मिल जाएगा आपको। दोस्तों, ये सारा बेजल डोज का शेड्यूल मैंने आपको बता तो दिया, लेकिन आप उसको डालोगे कैसे वो भी थोड़ा हम समझ लेते हैं। बहुत बार किसान गलती कर देता है कि जो हमारा बेड बनाया है Dragon fruit का तो उसके ऊपर सब डाल देते हैं, ये गलत है। इसको ऊपर डालने से उसका इतना परिणाम नहीं मिलता है, लेकिन इसका एप्लीकेशन हमें कहाँ करना है कि हमने जहाँ पर पोल लगाया इसके बगल में चार प्लांट लगे, तो चारों प्लांट के जहाँ रूट गए हैं तो वो रूट जोन में हमें इसको अप्लाई करना है। तो समझ लो आपने जहाँ प्लांट लगाया उससे एक फीट या डेढ़ फीट के आसपास आपका जहाँ रूट गया है वो आप एक बार आपके फार्म में चेक कर लीजिए उसका रूट कहाँ तक गया है। तो वहाँ पर हमें रिंग बना के मिट्टी में चार से पाँच इंच अंदर डालना है, ये रिंग बना के, तो ही हमें अच्छा इसका परिणाम मिलेगा। आपने रिंग बना के मिट्टी के अंदर डाल दिया, इसके ऊपर फिर आप मिट्टी को डाल दो और उसके ऊपर आप ड्रिप बिछा के एक बार फुल पानी दे दो और इसके बाद आपको ट्राइकोडर्मा, सूडोमोनास, पेसिलोमाइसिस और वाम कल्चर को ड्रिप के अंदर अप्लाई करना है और हर पंद्रह दिन में जीवामृत या एडवांस जीवामृत का पर पोल के हिसाब से 500 सौ के हिसाब से आपको अप्लाई करना है। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके बता सकते हो और नया वीडियो कौन से टॉपिक के ऊपर चाहिए वो भी मुझे कमेंट करके बता सकते हो। कोशिश करूंगा हर टाइम आपकी हेल्प करने की, जो मेरा अनुभव और जो मेरा नॉलेज रहेगा वो आपके सामने शेयर करने की। तो दोस्तों इस वीडियो को मैं यहाँ पर ख़त्म करता हूँ, मिलेंगे नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।